इस वीडियो में लोग पढ़ेंगे क्लास बारह का हिंदी बुक, जिसमें हम लोग श्रम विभाजन और जाति प्रथा पढ़ेंगे, जो कि हमें पार्ट नंबर 18 में ये आरओ बुक में पढ़ना होगा, जिसके लेखक है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, जो कि आपको या क्वेश्चन आंसर आपको जेक या एनटीआरसी एनसीईआरटी में भी आपको पूछ सकते हैं। एनसीईआरटी या जेक बोर्ड के लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल होंगे। तो पहला प्रश्न स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, जाति प्रथा को श्रम विभाजन का ही एक रूप नो मानने के पीछे अंबेडकर का क्या तर्क है? मतलब जैसे जाति प्रथा और श्रम विभाजन, श्रम मतलब काम का विभाजन का ही एक रूप मानने नो मानने के पीछे अंबेडकर का क्या तर्क है? मतलब कि लोहार का बेटा लोहा का ही काम करेगा या नहीं मानने में भीमराव अंबेडकर का क्या तर्क है, उसको इस सवाल में पूछा गया है। तो इसका उत्तर होगा, डॉक्टर भीमराव ने जाति प्रथा को श्रम विभाजन का एक रूप न मानते हुए तर्क दिया है कि जाति प्रथा को श्रम विभाजन मान लिया जाए तो यह स्वाभाविक विभाजन नहीं है, यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है। कुशल व्यक्ति या श्रमिक समाज का निर्माण करने के लिए यह आवश्यक है कि हम व्यक्तित्वों की क्षमता इस सीमा तक विकसित करें जिससे वह अपना पेशा या कार्य का चुनाव स्वयं कर सके। यानी कि व्यक्ति की क्षमता बहुत ज़्यादा विकसित किया जाए जिससे वह अपना पेशा और कार्य के चुनाव स्वयं कर सके। इस सिद्धांत का यह दूषित रूप यह भी है कि जिससे मनुष्य का परीक्षण अथवा उसकी निजी क्षमता का विचार किए बिना दूसरे के दृष्टिकोण से ही माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार गर्भधारण के समय ही पेशा उसे निर्धारित कार्य दिया जाता है। मतलब कि सामाजिक दृष्टि से कोई भी बच्चा जैसे गर्भधारण के समय ही कहा जाता है कि लोहार का बेटा लोहार काम करे, मछुआ का बेटा मछुआ का काम करे, तो उसी तरीके से यह सामाजिक कुरीतियाँ है उसे निर्धारित किया जाता है, समाज निर्धारित करता है। जाति प्रथा पेशे का दोष पूर्व पूर्वधारण ही नहीं करती, अपूर्ति मनुष्य का जीवन भर के लिए एक पेशे से बाँध देती है, जैसे कि ये पूर्वधारण नहीं करती, मतलब पूर्वधारण नहीं करती, एक पेशे से बाँध देती है। जैसे कि किसान का बेटा किसान ही कार्य करते हैं, उसी तरीके से वह जीवन भर करना होगा। वह अपने पे डिपेंड होता है, करे या ना करे, लेकिन वह एक प्रथा की तरह है। दूसरा सवाल है, दूसरा में, दूसरा सवाल है कि जाति प्रथा भारतीय समाज में बेरोजगारी और भुखमरी का एक कारण कैसे बनती रही है? क्या यह स्थिति आज भी है? जैसे जाति प्रथा सामाजिक भारतीय समाज में बेरोजगारी और भुखमरी का कारण, जैसे कोई जाति मान के चलिए, कोई जाति हुआ, हम लोग की भाषा में बुनकर जाति ही मान लेते हैं। पहले बुनकर जाति कपड़ा बुनते थे और कपड़े को बेच के वह अपना भरण पोषण किया करते थे। लेकिन जब से मशीनी युग आ गया, मशीनी युग आ गया तो बुनकर अपना कपड़ा बहन बुनना बंद हो गया, जिससे उस जाति में, उस जाति प्रथा जिसे वो दूसरा कार्य, दूसरा काम नहीं कर सकता है, तो वह भारतीय समाज में बेरोजगारी बढ़ गई, उसका रोजगार हट गया और वह भूखमरी हो गया। रोजगार ऑटोमेटिक जिसका रोजगार नहीं रहेगा उसे भूखमरी का सामना करना होगा। ये तो स्वाभाविक बात सी है, जाहिर सी बात है, स्वाभाविक है। तो इस तरीके से है, हो जाता है। जैसे कि हम लोग पहले लोहार, लोहा का कार्य किया करते थे, जैसे कि हम कुदाली को धार कर किया करते थे। आजकल ऐसा हुआ कि कुदाली का ही ज़माना ख़त्म हो गया, तो लोहार उसमें बेरोजगार हो गया, उसका हाथ कट गया और वह बेरोजगार हो गया। जिस जाति प्रथा से वो बेरोजगार होके भुखमरी का सामना करना पड़ रहा है उन लोगों को। तो इसका उत्तर आप इसी तरीके से अपने भाषा में लिख सकते हैं, जो कि किताबी भाषा में कुछ इस तरीके से दिया गया है। जाति प्रथा भारतीय समाज में बेरोजगार और भुखमरी का भी एक कारण बनती रही है। जाहिर सी बात है, क्योंकि जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य की अपनी इच्छा पर निर्भर नहीं होती। जैसे जाति प्रथा का श्रम विभाजन, श्रम मतलब कार्य विभाजन, वो अपनी इच्छा पर निर्धारित नहीं होती। जैसे कि कोई सोनार का बेटा है और वह लोहार का कार्य करना चाहता है तो वह नहीं कर सकता, क्योंकि उसे लोहार जाति में ही पैदा होना चाहिए था। ये सामाजिक कुरीतियाँ हैं। तो व्यक्ति की व्यक्तित्वगत भावनाओं और रुचि का इसमें कोई महत्व एवं आस्था नहीं रहता। कुछ लोग पूर्वधारित कार्य को अभिरुचि के साथ विवशतापूर्वक करते हैं। जाति प्रथा पेशे और दोष पुनर्निर्धारण कर व्यक्ति को एक पेशे से बांध देती है। अतः विभिन्न कार्य को करने की क्षमता होते हुए भी व्यक्ति जीवन भर एक ही कार्य से बंधकर भुखमरी का शिकार हो जाता है। भारत में अनेक ऐसे व्यवसायी और उद्योग हैं जिन्हें हिंदू लोग घिन घृणित मानते हैं। अतः इन कार्यों में लगे लोगों भी अरुचि और विरत बन रहती है। जैसे कि हम लोग चमड़े उद्योग में हिंदू लोग उसे घृणा मानते हैं, तो इस यहाँ का लोग तो ऑटोमेटिक बेरोजगार हो जाएँगे, भुखमरिया का सामना करना पड़ेगा। कार्य में दिल और दिमाग न लगने के कारण व्यक्ति कैसे कुशलतापूर्वक प्राप्त कर सके। अतः आर्थिक पहलू की दृष्टि से भी यह हानिकारक प्रथा है। यह प्रथा व्यक्ति की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि और आत्मशक्ति को दबा कर उसे निष्क्रिय बना देती है। नहीं, आज यह स्थिति नहीं है। आज उद्योग धंधे की प्रक्रिया की तकनीक में नियंत्रण विकास हो रही है। आज मनुष्य को अपनी रुचि के अनुसार पेशा अपनाने की स्वतंत्रता है। आज व्यक्ति अपनी कुशलता पूर्वक परीक्षण प्राप्त कर अपने लिए व्यवसाय का उद्यम अपना सकता है। मतलब कि अपना जो आजकल दिन पे दिन जाति प्रथाओं खत्म होते ही जा रही है, जैसे कि कोई भी जिस कार्य में वह माहिर हासिल है उसी कार्य को वह आगे बढ़ा सकता है, वही कार्य को वह अपना सकता है। ये न्यू नया जनरेशन, नई पीढ़ी का ये नया कार्य है जाति प्रथाओं से विरुद्ध में। तीसरा में है लेखक। लेखक जिसका लेखक है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। प्रश्न है, लेखक के मत से दासता की व्यापक परिभाषा क्या है? मतलब लेखक का मत में दासता का व्यापक परिभाषा मतलब विशाल परिभाषा, व्यापक मतलब होता है विशाल। उत्तर, लेखक के मत में दासता केवल कानूनी पराधीनता को ही नहीं कहा जा सकता। दासता में वह स्थिति भी सम्मिलित है जिससे कुछ व्यक्तित्वों को दूसरे लोगों की द्वारा निर्धारित व्यवहार एवं कर्तव्य का पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है। मतलब अपने व्यवहारिक एवं कर्तव्य का पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है। जैसे कि कोई इसमें नीच जाति के लिए उच्च जाति के लोग उसे दबाव के कर, कर किया कराते हैं। यह स्थिति कानूनी पराधीनता न होने पर भी पाई जाती है। उदाहरण के लिए जाति प्रथा के कारण ऐसे वर्ग होना संभव है जहां अपनी इच्छा के विरुद्ध पेशे अपनाना पड़ते हैं। चौथा है, शारीरिक वंश परंपरा और सामाजिक उत्तराधिकार की दृष्टि से मनुष्यों में असमानताओं संभावित रहने के बावजूद डॉक्टर अंबेडकर समता, समता मतलब समानता, इक्वलिटी की व्यवहारिक सिद्धांत मानने में का आग्रह क्यों करते हैं, इसके पीछे उनका क्या तर्क है? मतलब व्यवहारिक सिद्धांत मानने का आग्रह क्यों करते हैं, सब व्यवहारिक सिद्धांत उत्तर होगा, शारीरिक वंश परंपरा तथा सामाजिक उत्तराधिकार की दृष्टि से मनुष्य की असमानता संभावित है, लेकिन फिर भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर समता की व्यवहारिक सिद्धांत मानने का तर्क देते हैं। मतलब समानता, एक समान सबको व्यवहार में मानना चाहिए, ऊंच नीच किसी को नहीं मानना चाहिए, इसका तर्क देते हैं। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपनी क्षमता का विकास करने का पूरा प्रोत्साहन देना सर्वदा उचित है। मतलब अपना क्षमता का विकास करना का प्रोत्साहन देना, उत्सव देना उसे सर्वदा उचित है। शारीरिक वंश परंपरा तथा सामाजिक उत्तराधिकार की असमानताओं से बंधा हुआ व्यक्ति अपनी रुचि, योग्यता एवं कुशलता की सही प्रयोग नहीं कर सकता। इसीलिए उसे स्वेच्छा पूर्वक अपने जीवन जीने की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। समता एवं व्यवहारिक सिद्धांत है। समाज में किसी भी प्रकार का भेदभाव मनुष्य को पेगू बना देती है। मानवता में दृष्टिकोण से भी सभी से समानताओं का व्यवहार होना चाहिए। उदाहरण के लिए अगर कोई राजनीतिक जनता से समानता का भेदभाव करे तो यह जनता के लिए हितकारी नहीं होगा। राजनीतिक पुरुष को देश में बड़ी, बहुत बड़ी जनसंख्या से पाला पड़ता है। उसके पास न तो इतना समय होता है और प्रत्येक के विषय में जितनी जानकारी की सभी की आवश्यकताओं और क्षमताओं के आधार पर भिन्न व्यवहार कर सके। वह जनता का एक समान अधिकारों की रक्षा करता है। अतः डॉक्टर अंबेडकर की व्यवहार सिद्धांत अपनाने का तर्क पूर्वतया सही दिया है। यह सर्व, यह तक सर्वमान्य भी है। मतलब सबको एक व्यवहार दिया जाए, इस प्रकार आप लिखेंगे अपने शब्दों पे, या तो किताबी शब्द है जो आपको अच्छा लगे वही शब्द आप इसमें प्रयोग कर सकते हैं, या आपको जानने के लिए हम अपने तरह से शब्द देते हैं। प्रश्न है, सही में अंबेडकर ने भावात्मक समत्व के मानवीय दृष्टि के तहत जातिवाद का उन्मूलन चाहा है। प्रत्येक प्रतिष्ठा के लिए भौतिक परिस्थितियों के जीवन सुविधाओं का तर्क दिया है। क्या इससे आप सहमत हैं? उत्तर, डॉक्टर अंबेडकर ने भावनात्मक समन्वय और मान्यताओं के लिए जातिवाद का उन्मूलन चाहा है। उनकी प्रतिष्ठा के लिए भौतिक परिस्थितियों और जीवन सुविधाओं का तर्क दिया है, क्योंकि जाति प्रथा श्रमिक और स्वाभाविक जीवन ही नहीं करती, बल्कि सामाजिक विभिन्न वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा नीच ऊंच भी करार देती है। मतलब जाति प्रथा ऊंच नीच का ही करार देती है, सब प्रकार की उसे कष्ट दिया जाता है।
जो कि भावनात्मक समन्वय में बाधक है। जाति प्रथा के आधार पर श्रम विभाजन भी अनुचित है, क्योंकि यह भौतिक स्थिति के निम्न स्तरीय बनता है। मनुष्य को परीक्षण दिए बिना, रुचि और कुशलता की परवाह किए बिना पेशा निर्धारित करना अनुपयुक्त है। उद्योग धंधे की तकनीक में निरंतर विकास और अकस्मात परिवर्तन के कारण मनुष्य को कभी-कभी अपनी दशा बदलने की आवश्यकता पड़ सकती है, किंतु जाति प्रथा प्रतिकूल परिस्थितियों का भी मनुष्य को अपने पैतृक से प्राप्त पेशा बदलने की छूट नहीं देती है। अतः मनुष्य के लिए भूखे मरने के अलावा कोई चारा नहीं रह जाता। जाति प्रथा भारत में बेरोजगार का प्रमुख कारण बनी हुई है। मनुष्य की भौतिक उन्नति एवं जीवन में सुविधाओं की प्राप्त के लिए जाति प्रथा अमूल्यन आवश्यक है। मतलब जाति प्रथा अमूलन आवश्यक है किसी की सुविधा के लिए। छठा में है आदर्श समाज के तीन तत्वों में से एक मातृ मातृता को रखकर लेखक ने अपने आदर्श समाज में स्त्रियों को भी सम्मिलित किया है अथवा नहीं। आप भी भ्रातृता शब्द का कहाँ तक सहमत है? यदि नहीं तो आप क्या शब्द उचित समझेंगे? उत्तर, लेखक ने आदर्श समाज की स्थापना में तीन तत्व स्वाधीनता, स्वतंत्रता, समानता तथा भ्रातृता को सम्मिलित किया है। लेखक ने आदर्श समाज में आवश्यक ही स्त्रियों को भी सम्मिलित किया होगा, क्योंकि नारी ही आदर्श समाज की स्थापना करने का मुख्य भूमिका हो सकती है। सरोजिनी नायडू, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, जीजाबाई, कर्मवती, रजिया सुल्तान, इंदिरा गांधी आदि नारियाँ सच्ची वीरांगना रही है। उन्होंने देश के लिए अपने तन मन धन अर्पित अर्पित कर दिए तथा अपने वीरता द्वारा पुरुषों को भी पीछे छोड़ दिए। आधुनिक समाज में संतोष यादव, बचेंद्री पाल, कल्पना चावला, ये सब सब एवरेस्ट क्लाइंबर थी, मतलब पहाड़ चढ़ने वाली, जैसे साहसी महिलाओं ने अकाल्पनिक उपलब्धियों को प्राप्त किया। इसी कारण लेखक स्त्रियों की मातृत्व भावनाओं की स्थापना में आवश्यक सहयोगी मानता होगा। स्त्रियों समाज में अभिन्न अंग है। स्त्रियों के बिना समाज की कल्पना भी असंभव है। अतः आदर्श समाज की संभावना कैसी की जा सकती है? पुरुषों की प्रेरणा शक्ति भी हमेशा स्त्रियाँ ही रही है। इसीलिए यह कहा जा सकता है कि भ्रातृत्व में आवश्यक ही लेखक ने स्त्रियों को भी सम्मिलित किया है। भ्रातृत्व का अभिप्राय है भाईचारा। भ्रातृत्व तत्व लेखक द्वारा आदर्श समाज की स्थापना हेतु बताए दूसरे तत्व समानताओं के अर्थ में ही निहित है। भ्रातृत्व के स्थान पर तीसरा तत्व अन्य एकता लिया जा सकता है। पाठ के आसपास, पाठ के आसपास का भी प्रश्न पूछ सकता है। तो पाठ के आसपास का प्रश्न है, अंबेडकर ने जाति प्रथा के भीतर पेशे के मामले में लचीलापन न होने की जो बात की है, उस संदर्भ में शेखर जोशी की कहानी गलता लोहा पर पुनः विचार कीजिए। गलता लोहा जो कि ग्यारह क्लास का है, उस पर आपको पुनः विचार करना होगा, जिसे अंबेडकर ने जाति भेद का उच्छेद अध्ययन में जाति प्रथा के भीतर लचीलापन न होने की बात कही है। इस अध्याय द्वारा लेखक जाति प्रथा के अनुसार पेशे निश्चित होने के दूर परिणाम समाज में रखता है, मतलब पेशा निश्चित होने का दूर परिणाम रखता है। तो ऐसा ही गलता लोहा <coughs> पर आधारित है। तो आपको ये प्रश्न उतना नहीं पूछ सकता है। <coughs> जैसे कि यह प्रश्न दूसरा है, कार्य कुशलता पर जाति प्रथा के प्रभाव विषय पर समूह पर चर्चा करें। तो यह नहीं आपको पार्ट ही शुरू वाला ही पूछ सकता है। तो ये थे आपका श्रम विभाजन और जाति प्रथा पर आधारित क्वेश्चन, जो कि आपको ग्यारह, आपको बारह क्लास आर्ट्स में पूछ सकते हैं, पार्ट नंबर अट्ठारह, जिसके लेखक है doctor Baba Saheb भीमराव अंबेडकर। Thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करें, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you for watching this video. Bye.